Assalamu alaikum dear student. Uh, dear student, this lecture is uh, about uh, gunny splint. Gunning splint क्या है? ये जस्ट लाइक ए प्रोस्थेसिस है, जस्ट लाइक एक स्प्लिंट है, जिस तरह वो टीएम जॉइंट वाले स्प्लिंट है, और हम इसको यूज़ करते हैं जब डेंटेट पेशेंट या इडेंचुलस पेशेंट की मैंडिबल फ्रैक्चर हो या मैक्सिलरी फ्रैक्चर हो, और हम उसको फिक्स करते हैं, इमोबिलाइज करते हैं, और वो मल्टीपल मल्टीपल फ्रैक्चर हो, सिंगल फ्रैक्चर हो, तो हम उसको ट्रीट करते हैं, इमोबिलाइज करते हैं, फ्रैक्चर मैंडिबल या फ्रैक्चर मैक्सिला, और साथ टीथ फ्रैक्चर हो तो ये हम उसको इमोबिलाइजेशन, इसको कहते हैं गनी स्प्लिंट। अब अगर एक मरीज़ है, उसके सारे दांत मिसिंग है और उनके दांत उसने नहीं बनाए हैं और फ्रैक्चर हो जाए, तो फिर हम उनके लिए बेस प्लेट बनाते हैं और अक्लूजल रिम बनाते हैं, वो फिर वो वायरिंग करते हैं मैक्सिला और मैंडिबल और दोनों मैक्सिलरी और मैंडिबुलर बाइट प्लेन जो है ना दोनों यूनाइट करते हैं, फिक्स करते हैं, और उसमें फ्रंट को में जो है ना थोड़ा सा ओपनिंग छोड़ लेते हैं ताकि उससे वो ब्रीदिंग करे, खुराक खा ले, और अगर वॉमिटिंग करते हैं, एनेस्थीसिया देते हैं और ये हम इसको वायरिंग करते हैं जो, तो फिर पोस्ट एनेस्थीसिया वॉमिटिंग हो जाती है, तो उसके लिए उसमें सुराख छोड़ते छोड़ ले छोड़ छोड़ते हैं। तो उससे एक तो ये वो है जिनकी फ्रैक्चर हो जाए और जिनके पास एडेंचुलस पेशेंट हो और उनके पास डेंचर ना हो। अब ऐसे भी मरीज़ आ जाते हैं कि ओल्ड मरीज़ है, उन्होंने अपर लोअर डेंचर बनाए हैं और बीच में एक्सीडेंट हो गया, उनका मैंडिबल और मैक्सिला फ्रैक्चर हो गया, तो हम उसकी जो अपना डेंचर है उसको मॉडिफाइड करते हैं। उस डेंचर को फ्रंट इंसाइजर टीथ या फोर इंसाइजर टीथ उसको अपर और लोअर से रिमूव करते हैं और उस डेंचर को मॉडिफाइड करते हैं, अपर मैक्सिला के साथ वायर करते हैं और लोअर डेंचर लोअर मैंडिबल के साथ वायर करते हैं, और फिर अपर और लोअर दोनों मैक्सिला और मैंडिबल को इंटर इंटर अशियस वायरिंग करते हैं, और फ्रंट में जो है ना चार दांत रिमूव करते हैं ताकि इस चार दांतों से ओपनिंग करते हैं ताकि उससे वो ब्रीदिंग करे, सांस ले, उससे जो है ना खाना खा ले, मतलब है कि जूस पी ले, और उससे फिर अगर हम एनेस्थीसिया देते हैं और ये वायर करते हैं तो वो दांत पहले रिमूव करते हैं ताकि, क्योंकि पोस्ट एनेस्थीसिया वॉमिटिंग अक्सर हो जाती है बाज़ पेशेंट्सों को, तो उससे वो ओपनिंग से वो रिमूव हो जाते हैं। तो this is simply Gunning splint and its types या क्लासिफिकेशन या इस तरह, तो इसकी चार पांच किस्म की है, तो इसकी टाइप्स है। तो अब ये काफ़ी लंबा चैप्टर है, लेकिन मैंने शॉर्ट शॉर्ट किया है क्योंकि ये मतलब है सिर्फ आप नाम याद रखें और ये याद रखें कि ये किस लिए यूज़ कर होता है। तो आप जो है ना Gunning Splint आप चेक कर लें क्या है। It was first introduced by an American professional dentist Thomas Brain Gunning, उसका नाम था। अब Gunning Splint जो है ना in the edentulous patient, edentulous patient जिसके दांत ना हो, this acrylic device is used to immobilize the jaws and to hold fractured segment of the mandibular or maxillary bone. मतलब है मैंडिबुलर फ्रैक्चर है, मैक्सिलरी फ्रैक्चर है, उसकी पीसेस है, उसको यूनाइट करते हैं, फ्रैक्चर्ड सेगमेंट्स को हम होल्ड करते हैं और हीलिंग छोड़ देते हैं तीन दो तीन महीने के लिए या एक महीने के लिए ताकि वो हीलिंग हो जाए। तो a space in the incisor areas for facilitating breathing, feeding and possible post anesthesia vomiting, तो उसके लिए इंसाइजर टीथ रिमूव करते हैं और स्पेस उसमें छोड़ देते हैं। या अगर a modified Gunning Splint may be produced by altering existing denture, और अगर इस मरीज़ की पहले से डेंचर बनाया है अपर लोअर बोथ इडेंचुलस है, तो उसका जो अपना डेंचर है उसको हम मॉडिफाइड करते हैं, उससे फ्रंट इंसाइजर टीथ रिमूव करते हैं और फिर अपर मैक्सिला के साथ और लोअर डेंचर मैंडिबल के साथ इंटरऑशियस वायरिंग करते हैं और फिर अपर लोअर जा को इमोबिलाइज करते हैं, तो ताकि मतलब फ्रैक्चर करेक्ट हो जाए। अब एक कभी वन पीस Gunning Splint होता है, कभी टू पीस Gunning Splint, या अपर के लिए बनाते हैं या लोअर के लिए भी बनाते हैं। ए, ये तो इडेंचुलस के लिए, अब ये डेंटेट पेशेंट के लिए जिनके मुंह में दांत हों वो, तो अब Gunning Splint, one piece Gunning Splint consist of upper and lower base plates, one piece upper and that are joined in a proper vertical and centric relation with a bite rim. The splint is immobilized by an extra oral Barton bandage or elastic chin bandage. तो अब ये वन पीस Gunning Splint अगर हो तो हम जो है ना आ, इसको सेंट्रिक रिलेशन और प्रॉपर वर्टिकल डायमेंशन, यानी मतलब प्रॉपर उसकी फेशियल हाइट जो है ना उसको चेक करते हैं और सेंट्रिक रिलेशन मतलब है कि मैंडिबल रिलैक्स हो और पीछे की तरफ हो, मतलब है आप जॉ बंद करें रिलैक्स और पीछे की तरफ हो, तो मैंडिबल इसको कहते हैं सेंट्रिक रिलेशन, मतलब है the mandible is in the most posterior position and suspended in relaxed position. तो उसी में हम बनाते हैं और प्रॉपर वर्टिकल डायमेंशन और एक्स्ट्रा ओरल बटन बैंडेज लगाते हैं या इलास्टिक जो है ना चिन बैंडेज, चिन पे वो इलास्टिक बैंडेज रैप करते हैं और उससे जो है ना ये फिट करते हैं। अब two piece gunning splint consist of separate splint for both maxilla and mandible. मतलब है कि टू पीस Gunning Splint हो तो फिर मैक्सिला के लिए अपना जो ना बनाते हैं और मैंडिबल के लिए अपना। Both the bite rims are constructed in centric relation and in the anterior region space is provided to facilitate breathing, feeding and post anesthesia vomiting. तो the same है, वन पीस होगा, टू पीस होगा। तो ये Gunning Splint के टाइप्स है, अगर अपर होगा या लोअर होगा, ठीक है ना। अब Gunning Splint, तो अब Gunning Splint जो है ना क्लासिफिकेशन, अब इसके टाइप्स या क्लासिफिकेशन आप जो भी कह दें तो इसके डिफरेंट क्लासिफिकेशन है। Labio lingual splint, this is, is acrylic device. देखो अभी Gunning Splint acrylic का है, ठीक है, एक्रेलिक जो है ना हम जो डेंचर बनाते हैं वही चीज़ है। तो this is also, this acrylic device has a labial and lingual portion that is hang. अब इस लेबियो मतलब लेबियल साइड पे लिंगुअल और लिंगुअल साइड पे, तो ये दोनों साइड पे स्प्लिंट बनाते हैं। It is useful when there are undercut present. ये जब अंडरकट हो तो ये यूज़ करते, जैसे कि मुझे आपको याद हो आरपीडी में, that is the जो एक मेजर कनेक्टर है, that is mandibular major connector, और उससे जो डेंचर बनाते हैं उसके लिए जो वो बनाते हैं स्विंग लॉक आरपीडी। जो आरपीडी होता है स्विंग होता है, लिंगुअल साइड भी बार होते हैं, लेबियल साइड पे, और हैंग होता है एक साइड पे, और उस जो है ना, क्योंकि वो लेबियल बार कब use, labial bar major connector कब यूज होते हैं, जब लिंगुअल साइड पे अंडर कट होना, तो इसी तरह उसमें फिर सब लिंगुअल बार और लेबियल मेजर कनेक्टर, तो ये इसी तरह ये एक स्प्लिंट है। डिज़ाइन वही है जिस तरह स्विंग लॉक आरपीडी है, लेबियल मैंडिबुलर लेबियल बार मेजर कनेक्टर, उस वही डिज़ाइन है, ये है। अब जो है ना, it aids in intermaxillary fixation of dentulous और पार्शियल एडेंचुलस आर्चेस। मतलब ये एडेंचुलस हो, सॉरी डेंचुलस हो या पार्शियली एडेंचुलस, मतलब ये उसकी कुछ दांत मुंह में हो या सारे दांत हो, डेंचुलस सारे दांत हो और पार्शियली एडेंचुलस या थोड़े से दांत हो, ठीक है। Now fenestrated splint, this splint has fenestration which fit over the dentition. तो इसमें फेनेस्ट्रेशन होते हैं, स्मॉल स्मॉल होल होते हैं, टीथ साइज की जो होल होते हैं, तो इसके ऊपर जो है ना टीथ के ऊपर वो होल जो है ना वो टीथ के ऊपर फिट करते हैं। And it is useful for intermaxillary fixation when there are deciduous teeth present. मतलब ये टेम्परेरी टीथ हो, मिल्की टीथ हो या डिसीडुअस टीथ हो और उसमें फ्रैक्चर आ जाए, मतलब ये चिल्ड्रन में, तो उसमें ये फेनेस्ट्रेटेड स्प्लिंट यूज़ करते हैं। चाइल्ड है, फ्रैक्चर ऑफ मैंडिबल है, मैक्सिला है, तो उसके लिए स्प्लिंट बनाते हैं और उसमें फेनेस्ट्रेशन होल बनाते हैं और जो टेम्परेरी टीथ है उसके ऊपर जो है ना वो हर एक टूथ के ऊपर होल के ऊपर जो है ना फिक्स करते हैं और इंटरमैक्सिलरी फिक्सेशन या इमोबिलाइजेशन प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। अब किंग्सले स्प्लिंट है। This splint was described by Norman William Kingsley on an US dentist in 1905. It is useful for immobilization, uh, of fractured maxilla for both dentulous and edentulous patient. तो ये फ्रैक्चर्ड मैक्सिला है, फ्रैक्चर्ड मैक्सिला है बोथ फॉर डेंचुलस जिनमें सारे दांत हो या सारे दांत ना हो, उन दोनों के लिए यूज होते हैं इमोबिलाइजेशन। इसमें क्या होता है, एक कास्ट मेटल और acrylic base plate cover the palate and teeth are rich. तो अगर टीथ हो और तो फिर एक या तो मेटल जो कास्टिंग होते हैं, आरपीडी जो कास्ट होते हैं, कास्ट मेटल का, या acrylic base plate, base plate बनाते हैं, जिस तरह हम वो ट्रे बनाते हैं तो इसी तरह एक बेस प्लेट बनाते हैं एक्रेलिक का या मेटल का, और जो पैलेट, पैलेट हार्ड पैलेट के ऊपर कवर करता है इन टीथ और रिज। अगर डेंचुलस पेशेंट हो तो टीथ को कवर करेगा, अगर रिज होगा तो रिज होगा, और अगर सारे दांत नहीं हो तो फिर जो है ना रिज को रिज को कवर करेगा। मेटल रॉड एक्सटेंड इंटीरियरली, इससे इंटीरियरली मेटल रॉड एक्सटेंड करेगा and protrude out bilaterally from the corner of the mouth, और कॉर्नर ऑफ the mouth से जो है ना वो एक्सटेंड करेगा, दोनों साइड पे एक्सटेंड करेगा रॉड, ठीक है। तो ये अब किंग्सले स्प्लिंट जो है ना, the metal rod helps in extra oral immobilization with plaster headgear. तो ये मेटल रॉड जो है ना ये एक्स्ट्रा ओरल बाहर जो है ना, इंट्रा ओरल नहीं, एक्स्ट्रा ओरल इमोबिलाइजेशन करता है with plaster head gear. Plastic का एक हेड गियर होता है और उसी पे ये इमोबिलाइजेशन, लेकिन बाहर मुंह से बाहर इमोबिलाइजेशन मेटल रॉड जो है ना ये प्रोड्यूस करते हैं। अब जो है ना अक्लूजल स्प्लिंट और अक्लूजल वेपर, ये दोनों नाम है। तो occlusal wiper is useful for intermaxillary fixation of fully dentulous patient whose occlusion is inadequate for a positive index. मतलब ये अक्लूजल वेपर स्प्लिंट जो है ना ये यूज करते हैं intermaxillary fixation of fully dentulous, मतलब ये सारे दांत हो और इंटरमैक्सिलरी फिक्सेशन करते हैं। और उस पेशेंट में जिसकी अक्लूजन इम्प्रॉपर हो, इनएडिक्वेट हो, मतलब प्रॉपर हम तो टीथ हम अक्लूड करते हैं ना अपर लोअर टीथ, तो अक्लूजन सही नहीं है तो फिर हम उसमें अक्लूजल वेपर स्प्लिंट यूज़ करते हैं। अब एक और स्प्लिंट है palatal occlusal splint. Palatal occlusal splint, this splint is useful for the fixation of maxillary segmental osteotomies, osteo, osteo, osteotomies, osteotomies. तो ये मैक्सिलरी सेगमेंटल ऑस्टियोटमी, मैक्सिलरी है और मल्टीपल मतलब ये पीसेस में डिवाइड है और उसको जो है ना आप फिक्स करते हैं। तो ये है पेलेटल ऑक्लूजल स्प्लिंट, मतलब है मैक्सिलरा मल्टीपल फ्रैक्चर हुआ है, मल्टीपल ऑस्टियोटमीज या सेगमेंट में डिवाइड हुआ है और उसकी आप फिक्सेशन करते हैं, इमोबिलाइजेशन करते हैं, तो ये उसके लिए जो पेलेटल ऑक्लूजल स्प्लिंट यूज़ करेगा।
It covers the palate, ये तो एक पैलेट होगा, द ऑक्लूजल सरफेसेस, और दूसरा जो है ना पैलेट की पोस्टीरियर टीथ की जो occlusal surfaces and the incisal edges, और इंसाइजल टीथ की इंसाइजल एजेस जो होना उसको कवर करेगा, और पोस्टीरियर टीथ की जो ऑक्लूजल सरफेस कवर करेगा और पैलेट को कवर करेगा, including the incisal third of the labial surfaces. तो इंटीरियर टीथ की वन थर्ड पोर्शन है इंसाइजर टीथ की, तो उसकी जो है ना वन थर्ड पोर्शन कवर करेगा, ठीक है। ये कौन सा स्प्लिंट है? Palatal occlusal splint. अब जो है ना एक और एक प्रोस्थेसिस है जिसको कहते हैं ट्रीटमेंट प्रोस्थेसिस। मतलब है कि ये ऐसी प्रोस्थेसिस है कि जिससे हम म-, मतलब है कि रेडिएशन हो, किसी मरीज़ का हेड एंड नेक, अ, अ, ट्यूमर हो और उसकी रेडिएशन हो जाए, तो उससे में after radiation there is muscular spasm होता है और सर्जिकल स्केरिंग होता है, मुंह खुलता नहीं, इन फाइब्रोसिस होता है और मुंह जो है ना ये मसल्स फाइब्रोज हो जाते हैं तो मुंह ओपनिंग नहीं करता, तो उसके लिए हम ये ट्रीटमेंट प्रोस्थेसिस यूज़ करते हैं। तो, अ, अ, the, uh, mandibular exercise many many condition like muscle spasm, surgical scarring and fibrosis caused by radiation therapy can reduce the mouth opening. उसमें माउथ ओपनिंग नहीं होती, ट्रिस्मस हो जाती है। Trismus means limited mouth opening, और ये रेडिएशन थेरेपी के बाद अक्सर मरीजों में होता है। तो अब उसके लिए mandibular exercises in the shape of a large acrylic screw is used to treat this condition. तो अब इस माउथ ओपनिंग के लिए हम mandibular exercise treatment process use करते हैं और उसमें जो है ना लार्ज एक एक्रेलिक का जो है ना एक्रेलिक बना एक्रेलिक प्लेट होता है, उसमें स्क्रू जो है ना आ, मतलब है कि फिट हो जाते हैं कॉर्नर ऑफ the mouth पे। तो the screw is inserted in the mouth, mouth में इंसर्ट करते हैं and slowly turn in order to widen the mouth and to stretch the jaw muscle. तो ये स्क्रू को हम थोड़ा सा खोलते हैं, इन्हें रोटेट करते हैं और मसल्स ऑफ the जा वो स्ट्रेच जो है ना स्ट्रेच हो जाते हैं, खींचा जाते हैं, खींचे जाते हैं और माउथ ग्रेजुअली ओपन हो जाते हैं। फिर दोबारा दूसरे दिन थोड़ा सा और स्क्रू ओपन करते हैं, टाइट रोटेट करते हैं, माउथ मज़ीद खोल जाता है। तीसरे दिन इसी तरह स्लोली करते हैं, आफ्टर अ वीक और टू वीक्स तो मसल्स जो है ना स्पाज्म करेक्ट हो जाता है, रिलैक्स हो जाते हैं और माउथ ओपन हो जाता है। तो अब ये स्प्लिंट के बारे में था, तो ये टू लेक्चर हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये जो स्प्लिंट है और यो जो टीएम जॉइंट वाले स्प्लिंट है, तो ये इसमें और उसमें डिफरेंस ये है कि ये मुख्तलिफ़ किस्म ट्रीटमेंट के लिए, फिक्सेशन के लिए, और वो TM joint disorder mostly snoring के लिए और उसके लिए यूज़ करते हैं। तो ये टू लेक्चर है, ये पूरा चैप्टर है, इसको मैंने शॉर्ट शॉर्ट किया है। आप नाम याद रखिए, आप ये याद रखिए, बहुत सिंपल किया है आपके लिए, नाम याद रखिए। और ये इसकी जो एमसीक्यूज आएंगे तो आ, आपके ऊपर लगेगा which of the following splint is use for opening the jaw, बस इसी तरह इसके ऊपर एमसीक्यूज आ जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट, इंशाअल्लाह अब इन हालात में मैं इतना कर सकता हूँ, इससे मैं आपको तो पता है मैं और ज़्यादा कर सकता था, लेकिन अब आप कहाँ और मैं कहाँ। अगर ज़िंदगी रही और कोई बीमार नहीं हुआ और इंशाअल्लाह जब कॉलेज ओपन हो जाएगा तो मैं आपको सब कुछ दोबारा डिटेल डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। Don't worry and thank you very much. खुदा हाफिज़।